Hello students, तो जैसा कि इस प्रॉब्लम में आपको दिया गया है कि यहाँ पर दो यूनिफॉर्मली चार्ज प्लेट दी गई हैं और यहाँ पर उसके बीच में जो स्पेस है वो टू सेंटीमीटर है। एक इलेक्ट्रॉन एक प्लेट से दूसरी प्लेट पर पहुँचने के लिए जो टाइम ले रहा है ये दिया है टू माइक्रोसेकेंड। तो यहाँ पर आपको पूछा है उन्होंने surface charge density on inner surface. ये देखिए, हम्म यहाँ एक प्लेट ये ले लेता है, एक ये ले लेता है और यहाँ पे सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा और यहाँ पर माइनस सिग्मा लेते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव नेगेटिव। यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन को इधर आने के लिए जो टाइम लगता है वो दिया है आपको two into ten to power minus six second और जो डिस्टेंस ट्रेवल है वो कितना है two centimetre, that equal to two into ten to power minus two metre. तो आपसे सरफेस चार्ज डेंसिटी पूछा, तो सबसे पहले मैं एक्सेलरेशन निकाल लेता हूँ। इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला फोर्स कितना होगा, that's equal to Q into E, यानी कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के ऊपर लगने वाला ई इंटू ई हो जाएगा। तो हेयर, तो जब ये फोर्स है इसके ड्यू टू एक्सेलरेशन है तो मानो वो एक्सेलरेशन इधर ए है, तो let A be the acceleration of electron, then using s equal to u t plus one by two a t square. यहाँ पे आप देखेंगे जो इनिशियल वेलोसिटी है ये जीरो है, तो हम लिख देंगे u equal to zero यहाँ रखेंगे, तो zero into two into ten to power minus six plus one by two a into two into ten to power minus six का square equal to two into ten to power minus two distance. तो आप देखेंगे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो two into ten to power minus two हुआ, क्योंकि दोनों प्लेट की डिस्टेंस है ये। तो two into ten to power minus two into two equal to a into four into ten to power minus twelve, therefore a होगा four into ten to power minus two divided by four into ten to power minus twelve, तो ये होगा ten to power ten metre per second square. तो ये आपको यहाँ पर ए का वैल्यू आया। अब यदि डेंसिटी सिग्मा है तो using F equal to Q E, तो यहाँ पे एफ की वैल्यू कितनी होगी, एम इंटू ए, और क्यू की वैल्यू ई, और ई की value sigma by epsilon naught, क्योंकि ये बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा यहाँ पर आपका सिग्मा बाई एप्सिलॉन not. तो <clears throat> हमें यहाँ पे यूज करना है बाकी का वैल्यू सिग्मा निकालने के लिए, तो यहाँ पे आएगा epsilon naught M A over E और eight point eight five the value epsilon naught ten power minus twelve, और मास है जो है हमें मालूम है nine point one ten to power minus thirty one, और ए की value ten to power ten आई है अभी, और ई की वैल्यू है one point six ten to power minus nineteen. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये वैल्यू आएगी माइनस नाइनटीन, और यहाँ आप देखें ये है माइनस ट्वेंटी वन, दोनों को मिला के देखें तो ट्वेंटी वन। तो इसको इसको काटेंगे तो ten to power minus two बचा, ये ten to power minus fourteen हो गया, और into nine point one into eight point eight five और यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स, तो डेसिमल हटा देते हैं, आ रहा है आपका फाइव पॉइंट जीरो फाइव के लगभग आएगा ये। तो इंटू टेन टू पावर ये माइनस थर्टीन, या फिर एक और एडजस्ट कर देता हूँ मैं, zero point five zero five into ten to power minus twelve. Therefore sigma की वैल्यू होगी zero point five zero five into ten to power minus twelve coulomb per metre square. So this is the solution of your question, and now we'll proceed to the next question.